नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा लेख का विषय है पप्पू कैसे पास हुआ। इसके लेखक डॉक्टर धर्मवीर हैं और यह परोपकारी के संपादकीय से ली गई है साभार रूप से। आइए लेख की ओर चलते हैं। अंग्रेजों ने इस देश को पराधीन बनाया। पराधीन बनाने से पूर्व ये देश कैसा था? सोचा जाए तो ये देश वैसा जैसा आज है उससे भी बुरा होना चाहिए, क्योंकि अंग्रेजों ने इस देश को शिक्षित, सुसंस्कृत किया, सभ्य बनाया। हम इस सभ्यता को स्वीकार करते हैं, हमें उसे अपनाने पर गर्व का अनुभव होता है, परंतु वास्तविकता वैसी नहीं है जैसा हम समझते हैं। हम अपनी अंग्रेजी बुद्धि से अपने को अंग्रेजी सभ्यता में देखकर गर्व का अनुभव करते हैं। देश के पराधीन होने से पूर्व इस देश की स्थिति को उन्हीं अंग्रेजों की दृष्टि से देखे सकें तो संभव है हमें पराधीनता पर गर्व के स्थान पर लज्जा का अनुभव करना पड़े। हमें लंबे समय तक दास बनाए रखने के लिए अंग्रेजों ने किस नीति पर काम किया था उसको समझना आवश्यक है। अंग्रेजों ने भारत में शासन को दृढ़ करने के लिए जिस व्यक्ति ने सार्थक और सफल प्रयास किया उस व्यक्ति का नाम लॉर्ड मैकाले था। उसने इस देश की संस्कृति और सभ्यता का गहरा अध्ययन किया। अपनी योजना के साथ अपने अनुभवों को ब्रिटिश संसद के अपने भाषण के रूप में जब वह उसने प्रस्तुत किया तो उस व्याख्यान पर उसने 2 फरवरी 1835 को जब दिया था तो उसका अंश मनन करने के योग्य है। I have travelled across the length and breadth of India and I have not seen one person who is the thief. Such wealth I have even in the country, such as high moral values, people of such caliber, that I do not think we could ever conquer in the country unless we break the backbone of the nation, which is the spiritual and cultural heritage. Therefore, I propose to the we replace her old and ancient education system, her culture with, uh, if you think Indian things that all in the foreign and the English it good greater than their own. They will lose their self examinations, their nation or nationality, self culture. So they will become what we want to them and a travel, uh, truly domination nation. Lord Macaulay in his speech of February 2, 1835, British Parliament. अर्थात भारत के लोग में गजब के नैतिक मूल्य हैं। दर्शन, धर्म और संस्कृति देश की रीढ़ है।
भारतीय शिक्षा पद्धति को बदलकर अगर हम भारतीयों को आत्मसम्मान को तोड़ दें, तभी हम इस देश को सही अर्थों में गुलाम बना सकेंगे। अंग्रेजी शिक्षा ने हमें बेईमान और धूर्त बना दिया है। इसको हम अपनी सफलता का मापदंड स्वीकार करते हैं। हम सामने वाले को मूर्ख बनाने में अपनी सफलता समझते हैं। अंग्रेजों ने हमें अपनी सफलता शिक्षा में दीक्षित कर हमें अपनी दृष्टि में ही बोना सिद्ध कर दिया। हमने आधुनिकता सभ्यता के नाम पर जो कुछ हमारी परंपरा सभ्यता संस्कृति थी उसे छोड़ दिया। आधुनिकता के नाम पर हर गली सड़ी वस्तु को हम अपना रहे हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ हमें स्वयं से कैसे दूर कर रही हैं उसका एक उदाहरण कोक है। हमारी शिक्षा पद्धति के कारण आज की पीढ़ी इन कंपनियों के चक्कर में पड़ गई है, जिनमें से इनको निकालना कठिन होगा। बच्चों से लेकर बड़ों तक पिज्ज़ा, केक, बिस्कुट, चिप्स के साथ पेप्सी, कोका कोला की बोतलें पकड़कर अपने को धन्य बता रहे हैं। उनको यही भोजन सर्वोत्तम लगता है। दूध के स्थान पर, दूध के नाम पर आइसक्रीम खाकर वो संतुष्ट हो जाते हैं, जबकि पेप्सी और कोका के स्थान पर सादा स्वच्छ जल ज़्यादा बेहतर होता है। परंतु पानी से प्रतिष्ठा नहीं बनती, कोका कोला से प्रतिष्ठा बनती है। कंपनियों के विज्ञापन की शक्ति के आगे हमारे अनुभव और उपदेश व्यर्थ हो रहे हैं। अमेरिका यूरोप में पानी पेय पदार्थों में सबसे अंतिम स्थान पर पहुँच गया है। वहाँ पहला स्थान कोक को मिला हुआ है। यही बात ये कंपनी भारत में भी चाहती है। इसलिए इनके विज्ञापनों से प्यास के नाम पर कोका कोला, ठंडा के नाम पर कोला, पार्टी के नाम पर कोला, जीवन के हर क्षेत्र में कोला के बिना व्यर्थ और ऐसी मानसिकता होती जा रही है। जब एक विश्वविद्यालय में कोका कोला कंपनी के एक अधिकारी से पूछा गया कि एक रुपए के ताज़े पानी और पाँच रुपये दस रुपए के ताज़े फलों के रस की तुलना में पच्चीस रुपए के कोला की बोतल का क्या औचित्य, यह आप बता सकेंगे? तो कंपनी के अधिकारी का उत्तर था, इसी को तो व्यापार कहते हैं। सस्ती, ताज़ा, सुलभ, स्वास्थ्यकर वस्तु को छोड़कर महँगी, घटिया और अस्वास्थ्यकारक वस्तु को भी ग्रहण करने के लिए व्यक्ति को बाध्य करना, यही व्यापारिक सफलता है। अगर आप ऐसा कर सकते हैं तो ही आप सच्चे व्यापारी हैं। स्वाभाविक वस्तु से कैसे दूर होती है आपसे इसका उदाहरण पप्पू पास हो गया। जो लोग दूरदर्शन देखने के आदी हैं वे जानते होंगे कि अमिताभ बच्चन जैसा हीरो कहता है कि पप्पू पास हो गया, कुछ मिठाई हो जाए, मिठाई के नाम पर चॉकलेट देता है। विवाह की मिठाइयों के बीच चॉकलेट की थाली, कॉलेज की पार्टी, बच्चों की पिकनिक और कई प्रसंग ऐसे आपको चॉकलेट का विज्ञापन दिखाया जाता है। ये चॉकलेट आपको सभ्य बनाता है, गुड़ शक्कर आपको गंवार बनाते हैं। मिठाई आपको भारतीय बनाती है, टॉफ़ी, बिस्कुट, केक, चॉकलेट आपको अंग्रेज बनाते हैं। फिर हम अंग्रेज क्यों ना बने, क्योंकि उनकी शिक्षा हमें यही बनने के लिए तो प्रेरित करती है। एक दूसरे प्रसंग में।
कैडबरी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी ने एक श्रोता से प्रश्न किया से एक श्रोता ने प्रश्न किया कि आप भारत के सबसे बड़े चॉकलेट विक्रेता हैं, फिर आपको क्या चिंता है, आपका व्यापार तो सबसे बड़ा है। तो कंपनी के अधिकारी ने उत्तर दिया कि देश में व्यापार का भविष्य क्या होगा उसका पता चलता है। सभा के कंपनी के अधिकारी ने कहा कि अभी भारत में मिठाई का व्यापार हमसे बड़ा है। जिस दिन हम मिठाई को व्यापार के बाजार से बाहर कर देंगे उस दिन अपना लक्ष्य पा लेंगे। इस लक्ष्य को पाने के लिए कंपनियाँ क्या क्या करती हैं, इसको परिवर्तित हुई आधुनिक बाजार व्यवस्था को देखकर समझा जा सकता है। आज के बड़े बड़े मॉल, शॉपिंग सेंटर्स भारतीय बाजार में भारतीयता को बाहर करने का प्रयास कर रहे हैं। भारत में व्यापार का विकेंद्रीकरण बेईमानी को सीमित मात्रा में रखता था, परंतु कंपनियों का व्यापार उनके तरह की ही बेईमानी का कारण होता है। कंपनियाँ अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए क्या क्या करती हैं, इस पर पाठकों का ध्यान नहीं गया होगा। जब कभी कोई पर्व आता है या विवाह की समय होता है, तब दूरदर्शन या अन्य टीवी चैनल मिठाई में मिलावट के विज्ञापन दिखाने पर अधिक बल देता है। मिठाई में मिलावट बेईमानी नहीं होती, ऐसा नहीं है। जिन वस्तुओं का स्रोत समाप्त हो जाएगा, उत्पादन नहीं होगा, यदि उपभोग बना रहेगा तो वस्तु कहाँ से आएगी? जो आएगी वह शुद्ध कैसे हो सकती है? भारत में गाय आदि दुधारू पशुओं का संहार बड़ी संख्या में तीव्र गति से हो रहा है, तब दुग्ध का उत्पादन कैसे होगा? व्यक्ति की परिस्थिति और उसका शहरीकरण के जीवन में पशु के साथ संभव नहीं है। बढ़ती महंगाई में पशुपालन एक कठिन व्यवसाय होता जा रहा है। आधुनिक शिक्षा हमें श्रम के संस्कार से दूर करती जा रही है। हम सभ्यता के प्रवाह में बाजारू होते जा रहे हैं। अपनी छोटी बड़ी सभी आवश्यकताओं के लिए बाजार पर निर्भर हो गए हैं। फिर हम शुद्ध सात्विक पदार्थों की प्राप्ति की आशा कैसे कर सकते हैं? जितने बड़े संस्थान वहाँ उतनी बड़ी बेईमानी, अधिक भ्रष्टाचार। एक सप्ताह पूर्व समाचार पत्रों के प्रमुख समाचार में किसी डेयरी पर कीड़े पड़े दूध का प्रयोग किया जा रहा था, ऐसी खबर छपी। उससे बने दूध को पीकर आप स्वस्थ कैसे हो सकते हैं? जब इस तरह के दूध पाउडर से बने दूध आपको स्वास्थ्य नहीं दे सकता, तो इस तरह दूध पाउडर से बनी चॉकलेट से हमारा कैसे भला हो सकता है? दिल्ली के पास एक गांव में से जाते हुए एक मित्र ने कहा, आपको इस गांव की विशेषताएं पता है? उत्तर में नहीं कहने पर मित्र ने बताया कि इस गांव में एक भी पशु नहीं, परंतु हजारों लीटर दूध डेयरी को प्रतिदिन भेजा जाता है। क्या दिल्ली में देश में ऐसा एक ही गांव है? फिर इस देश की जनता का क्या होगा? गत दिनों दिल्ली के अंग्रेजी समाचार पत्रों में छपा कि सड़कों के साथ ढाबों पर चाय बनाने वाले चाय बनाने के लिए दूध के स्थान पर सफ़ेद रंग का प्रयोग कर रहे हैं। क्या ऐसी चाय पीकर कोई व्यक्ति स्वस्थ हो सकता है? बड़ी बड़ी दूध घी बनाने वाली कंपनियां दूध तो उत्पादकों से ही लेती है, उनकी बेईमानी और कंपनी का भ्रष्टाचार मिलकर आकर्षक बोतल और डब्बे में भरकर दूध मिठाई मनुष्य का स्वास्थ्य भ्रष्ट ही कर सकता है। एक विचित्र संयोग है यह। एक और सरस डेयरी अच्छे दूध जो सरस और मधुर दूध हैं, उनकी डेयरी के उत्पादकों में कीड़ा लगा हुआ पाउडर मिल रहा है। तो दूसरी ओर डेयरी के अधिकारियों के घर बैंक और पुलिस छापे कर रही है। सामान्य दूध उत्पादक उत्पादकता सुई का इंजेक्शन लगाकर दूध निकाल रहा है। क्या ऐसा दूध दूध रह जाएगा? दूध के साथ साग और फलों की भी यही दशा हो गई है, उसे भी सुई लगाकर बड़ा और मीठा किया जा रहा है। चाहे लौकी हो, बैंगन हो, तरबूज हो, केले हों, सबको रासायनिक घोल में डुबाकर पकाया जा रहा है। तो आम की पेटी में कार्बोइड की पुड़िया रखकर पकाया जाता है। भिंडी आदि को हरे करने के लिए रंग लगाया जाता है। सेव पर मोम की परत चढ़ा दी जाती है, जिससे सेव के अंदर सड़ने पर भी बाहर से चमकता रहे। खेतों में अन्न, साग, फलों पर कीटनाशकों का प्रचुर मात्रा में प्रयोग किया जा रहा है। गोबर के अभाव में यूरिया आदि से उत्पादन बढ़ाने के लिए किसान आदि हो गए हैं। बड़ी बड़ी विदेशी कंपनियां अचार में, चटनी में, मुरब्बे में मांस आदि का अखाद्य मिलाने का संकोच नहीं करती। मिठाई, आइसक्रीम, चॉकलेट, बिस्किट, अंडे आदि का मिश्रण कर शाकाहारी लोगों के साथ धोखा किया जाता है। इस प्रकार शिक्षा के अभाव में व्यक्ति समाज के चरित्र में बहुत बड़ा परिवर्तन आया है। वह है मन में बेईमानी, आचरण में भ्रष्टता, बुद्धि में धूर्तता। इसके चलते हम अपने ही समाज में और राष्ट्र से द्रोह कर रहे हैं। जहाँ व्यापारी जो छोटे हैं उनका अर्थ लाभ के लिए चोरी और मिलावट करते हैं, तो बहुराष्ट्रीय कंपनियां मिलावट और भ्रष्टाचार तो काम करती ही हैं, परंतु धूर्ततापूर्वक तरीके से मिठाई अति मिलावटी नकली बताकर अपने धूर्तता भरा व्यापार बढ़ाना भी चाहती हैं। दूरदर्शन समाचार पत्र और अन्य टीवी चैनल बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियों की धूर्तता और भ्रष्टाचार को प्रकाशित करने का साहस नहीं कर पाते, परंतु उनके लाभ के पर्व आदि के अवसर पर मावा, दूध, पनीर आदि के मिलावटी दृश्यों से भारतीयों को घी, दूध, मिठाई से मोड़कर ice cream, chocolate, biscuit, cake, noodles, pizza आदि की ओर मोड़ने का प्रयास किया जाता है। इस बात को गंभीरता से समझने की आवश्यकता है। ऐसी बुद्धि भ्रष्ट करने वाली विद्या से विवेक करने वाली बुद्धि उत्तम होती है। अतः अपनी बुद्धि का उपयोग करना श्रेयकर है, केवल अनुकरण मात्र नहीं। कहा भी तो गया है, परम बुद्धिनम सा विद्या विद्या ये बुद्धि उत्तमा। प्रस्तुत लेख पप्पू कैसे पास हुआ, इसके लेखक डॉक्टर धर्मवीर थे और परोपकारी के संपादकीय से साभार रूप से यह लेख लिया गया था सितंबर 2010 पाक्षिक अंक से। धन्यवाद। वेद वेद विषयक जानकारियों के लिए वैदिक राष्ट्र से जुड़े रहें। वैदिक राष्ट्र को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन की घंटी दबाना ना भूलें। धन्यवाद।